नवस्कार में शीतल शर्वा और आप देख रहे हैं हमारा खास कारिक्रम बात भारत की जिसमें आज हम फिर से भात करेंगे जबुकश्मीर के चुनाव को लेकर जी हाँ जबुकश्मीर में विधान सबा चुनाव के अधिकार कोशना कुछ दिन पहले हो चुकी है जबुकश्मीर के में अब सियासत काफी तेज हो गई है और नामंकन की प्रक्रिया भी आज पूरे दिन देखने को मिली सुभा आज नामंकन प्रक्रिया शुरू हो गई क्यूंकि आज पहले चरण के नामंकन की आखरी तारीक थी यानि आखरी दिन था और आज नामंकन करना ज़रूरी था लेकिन उससे पहले जब हमने देखा तो सभी राजनितिक पार्टियों ने गहरे चिंतन मंतन के बाद जो प्रत्याशी है उनको सामने रखा लेकिन उसमें भी विवाद देखनी को मिला जाए वो भारती जनता पार्टी हो या कॉंग्रेस नेशल कॉंफरेंस का गठमंदन हो उसमें सीट शेरिंग का मापना वहाँ पर बात विवाद हुआ बीजेपी के अंदर भी बीजेपी के कई सारे लोगों में भी आकरोश देखनी को मिला गुसा देखने को मिला अन्दाराजगी देखने को मिली अपनी पार्टी के प्रती कहीं न कहीं उनमें गुसा था कि आखिर किस तरह से केंद्री नेत्रिट तो ने ये पैस्टा लिया और ये टिकेट पित्रण काया कारिक्रफ रखा कई सारे लोग नाराज भी दिखे और कल बीजेपी के पार्टी ओफिस में काफी ज्यादा विवाद भी हुआ और उस विवाद के बाद खुद जो बीजेपी के अठेक्षे प्रदेश अठेक्षे उन्हें सामने आने पड़ा और उन्हें सफाई देनी लेकिन ये कारवा यही नहीं था वा उसके बाद कॉंग्रेस और नैशनल कॉंफरेंस के बीच का जो गटबंदन है या जो सीट शेरि हैं जहाँ पर प्रत्याशी तरह ही थे एक बड़े चेहरे के रूप में लेकिन उसके बाद उनका पत्ता जो है वो साथ जिया खट लिए अब जो सियासी सरगर्मियां है वो काफी ज्यादा हो गई है चारूं तरफ गल्यारूं में जो है सिर्फ और सिर्फ जमो कश्मीर की राजनीती को लेकर चर्चा होगी लेकिन अब वो तारीख जब आएगी यानि चार अक्तोबर जिस दिन ये परगाम निकल कर सामने आएंगे उस दिन तस्पीर बिलकुल साफ होगी कि आखिर जमो कश्मीर का किंग कौन हो जमो कश्मीर का राजा कौन बनेगा कौन नई सरका में कौन हो जाने के लेकिन उससे पहले देखिया आज नामंकन था और नामंकन में जब पुर्मो की मंत्री उमर अब्दुलान है कि अ कि आज इन एलेक्शन के पहले फेज का नॉमिनेशन भरने का आखरी दिन है और लगातार तीन दिन जो छुटिया रही उस बात का नतीजा यह है कि लगबख हर कैंडेट जो है वो आज अपने कागस भरने का काम कर रहे हैं और तिन सो सत्तर की बेडियों ने जिस प्रकार से यहां की मानसिक्ता को एक अलग दिशा पे चला रखा था उस सब को नस्ट करके धुस्त करके नरेंद्र मोदी जी की सरकार ने पहली बार यह चुनाओ जमू कश्मीर में विधान सबा का जो कराने जा रहे हैं यह बिल्कुल अनोखा और विचित्र चुनाओ होगा इस तरह से आज बड़े-बड़े नेताओं ने भी नामंकन किया है अपना नामंकन भरा है और अब पहले चुनाओ ही जो तैयारिया है वो भी तेज हो गई है चुनाओ प्रचार तेज हो गया है अब घरगर जाकर सभी पार्टियां जो है वो लोगों को लुभाने में लग लोग सभा चुनाओ के मुद्दे क्या विधान सभा चुनाओ में भी काम आएंगे या फिर यहां की परिस्थितियां कुछ अलग होंगी आज के कुछ खास मैमान अवारसात इस चर्चा में जोड़ चुके हैं आपको बता दें हावारसात अविजी जस्रोटिया जी हैं इस उस वक्त स्टूडियों में जोड़े हुए हैं कुछ मैमान और भी थोड़ी देर तक जोड़ेंगे लेकिन उससे पहले आपको बताना जरूरी है कि दस साल के लंबे समय के बार जमो कश्मीर के अंदर चुनाओ होने जा रहे हैं आज परिस्थित्या अलग हैं उस पर आज चर्चा करेंगे फिलाल अभी जी जस्रोटिया जी हैं बीजेपी प्रवक्ता इस वक्त हवारसात स्टूडियों में मौझूद हैं राजियू सर्राप जी हैं कॉंग्रस के प्रवक्ता वो भी इस वक्त आपके टीव स्क्रीन पर और आदर्श गुपता जी हैं वरिष्ट पत्रकार हैं वो भी इस वक्त हवारसा जॉइन हो चुके हैं बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का हवारसा जुड़ने के लिए और इस खास चर्चा में इस खास विशय पर हवारसा चर्चा करने के लिए बहुत बहुत शुक्रि सबसे बड़ा संगठन सबसे बड़ा परिवार और एक परिवार के तहतम लड़ते हैं और 24-7 हम चुनाओं के लिए तयार रहते हैं लेकिन जमोकश्मीर के चुनाओं में क्या हुआ सर थोड़ी सी परिस्तितियां अलग दिख रही हैं बीजेपी के अंदर अंदरूनी बामली ज्यादा निकल कर आ रहे हैं एक जो परिवार का आपका नारा एक जो विजन है वो थोड़ा सा डगमगाते हुए नज़र आ रहा है क्या है कि एसा किष्क नहीं है कि जिसन आप में भी आखर में अबसकर आ रहता हुँ कि एक बड़ी बात इसे बड़ी बात है एक बड़ी डिस्टिप्रिंट पार्टी है कार पर सभी के सभी लोग चो है वो हमेशे आपको लोगों ही खिद्मत करते नज़र आएंगे कि तभी करोना काद में सबसे आशारते किसी न दीती तो बाती जिता पठी करें रही बात छोटे मोटे कर मन बुटाल इसमें कुछ है तो हमको भी जिस तरह से कॉंग्रेस और रेशनल कॉंपर सबके सब इकठे मिलकर चुनाव लड़ने की नोटे ठानी है और हमारे खिलाब ज लेकिन आपकी कुछ अपने नेता ही आपकी छिलाफ लड़ने उतर गए हैं बैदान में किस्तवार की बात करूं वहाँ पर भी देखने को मिल रहा है देखिए इस तरह से होता कि हमेशा कही न कहीं कुछ लोग जो होते हैं अभी जी बोखना चाहूंगा फिलाल एक मिनिट के लिए आपका ओडियो नहीं जा रहा है माफी चाहूंगा लेकिन तब तक में राजिव सराब जी आपके पास आऊँगा जब तक अभी जी जी का ओडियो ठीक हो जाएगा राजिव जी आप फाइनली आप दोनों के बीच जो मन्थन है वो हो गया है चाहिए वो नैशनल कॉंफेंस हो या फिर कॉंग्रेस हो लेकिन जिस तरह से बीजेपी या फिर घ्रह मंत्रिया मिच शाह के जो सवाल थे खास तोर पर मैनिफेस्टों को लेकर क्या वो तालमेल आप बिठा पाए हैं नैशनल कॉंफेंस के साथ राजिव जी राजिव जी आप सुन पा रहे हैं चले राजिव जी फिलाल उन तक भी आवाज नहीं पहुंच पा रहे हैं तकनी की रूप से कोई यहाँ पर दिक्कत खड़ी हो रहे हैं लेकिन जेंड के विधानसवा चुनाव में जो पहले चरण में बतदान होने हैं उसकी तबाम जो सीटें हैं यानि जो छेत्र हैं वो आपके टी स्क्रीन पर हैं वो जानकारी भी अब आप तक पहुंचा रहे हैं फिलाल आदर्श गुपता जी भी वरिष्ट पत्रकार हैं वो भी आवारिसत बने हुए हैं मैं उन्हीं के पास जाना चाहूंगा आदर्श जी आप आवाज सुन पा रहे हैं जी बिलकुल बिलक जेंता पार्टी का एक आई वोटे ड्रामा देखनी को मिला हूँ हम। हमने वि बहुत देर से कवर कर रहे हैं सभी एलेक्शन्जा वर बार्ति जंता पार्टी चैंठी साब है आर्स तो बिलकुँ सही बात कहेंगे, इसमें कुछ शक नहीं, लेकिन कल जो हुआ, उस बात को लेके कोई नहीं बात नहीं हूँ, यह एक्सपेक्टर्स था है, जितने भी जो सूझ भूज रखने वाले हैं, जरल जरा भी राजनीती में सूझ भूज रखने वाले हैं, उन सब को य किट मिलेगी, तो जो बीस, तीस, चाल, चाल साल से कार्य करता यहां पर का्म कर रहा है, यह वरकष त्यारी में जो मेरा मेरा भी वोका मिलेगा, हूँ उनको ऱ्तों नराशा दो होगी, यह बात विर तेह दी, यह बात तो तेह थी लेकिन सबसे बड़ी बात ही है कि इया अ आप भी आज भी 29 के जो लिस्ट आए है आपके सामने है वो सबसे बड़ी बात यह है कि उसमें देखना है कि तदीली लाएगी यह तदीली नहीं लाएगी क्योंकि भारती जनता पार्टी ने आनन फानन में तो लिस्ट निकाली नहीं है बड़े-बड़े वहां पर मस्तक पै नीम से गलती हो गया यह हॉँं ठीक है लौतूंगा आपके पास अभजी जिस से आधर जी कह रहे हैं कि इतनी बड़ी गलती बड़ी पार्टी से आपका थो हमेशा कहना रहता है कि नेशन फर्स उसके बाद पार्टी और उसके बाद सल लेकिन यहां पर जिस सिर्फितिता कि fitness के नाराज हो रहे हैं आपके नाराज को लेकर या प्रक्षाले हैं कि उस्टक और पार्टी को चोड़ रहे हैं भी इस्तिफा दिया जा रहा है तो ये क्या संकेथ कर्मत करता है कुछे वह पर पुराने वारे वहां देखा हुआ है कि जिस दोर केंदर भाते जंता पार्टी के बड़ा एक छोटा सा कैडर यहां हुआ करता था तो उन्होंने काफी कुछ सहा हुआ है तो उनकी पूरी तरह से अगर आप कहें तो मैं यह भी कहूंगा कि उन लोगों की वज़ा से ही आज पार्टी यहां पर पहुंची हुए लेकि जब हाई कमांड होती है डिसीप्रेंट पार्टी है हर एक चीज में जब एक डिसीजन लिया जाता है तो उस समय ठीक है जब तक टिकट नहीं बढ़ती तब तक अपना अपना इंसान का रहता है लेकिन जब एक वर बंढ़ की जिसको मिल गी तो हम सब को उसके पीछे लगता नहीं कि इस इस सोच क्यों होंगे लेकिन कहीं ना कि थोड़ा सा फरक पड़ जाता है इसके अगर किसी के मन बुटाब भी है तो काल जिसतना से अगर आप देखेंगे हमारे अध्यक्षर रविंदर रहना जी ने काफी अच्छे सिच्वेशन को हैंडल किया था ठीक जिसने जो सोचा है उसको कौन रोख सकता है जो जहां चाता अगर जिसी को लगता है जिस तरफ उसका है तो यहां पर जहूरी होता है है अगर कोई जाना चाहता तो ज़रूर जाना चाहिए लेकिन मंडल प्रेजडेंट ने आपकी पार्टी को छोड़ दिया भारती जनता यूवाँ मोर्चा से उन्होंने पार्टी को छोड़ दिया उनके साथ जनरल सेक्टरी ने भी इस्तीफा दे दिया और कई सारे ऐसे कारी करता हैं जो इंडिपेंडेंट चुनाव रड़ रहे हैं आप एक आडियालो से जुड़कर क्योंकि सेज के अंदर भी आके मैंने प्राथमिक संग का भी किया है और आज आडियालो से जुड़कर मैं ही एक ऐसा शक्त हूँ जो हर चैनल पर कहता हूं कि जीना मरना भारती जनता पार्टी में और रही बहुत अगर टिकट की तो मुझसे पहले डीड़ बजे रात को कॉल करके मैंने उनको यहां से बढ़ाई दिया है कि त्यार हो जाएं आपके साथ हैं हम किसी दूसरे को नहीं जीते हैं कि यहां पर भारती जनता पार्टी का ही पर्चम जो है वो सबसे पहले जिस रोटा में लैराय जाएगा तो उसके लिए हम रडी हैं दोनों के दोनों मिलकर आपके सामें देखीगा जो सोटा किसी बारती जनता पार्टी के खाते में आई को चाहे लाग कोशिश कर ले कोई हमें हरा नहीं सकता वहाँ पर ठीक है तो इस तरह का मुझे लगता कि हर एक कारे करता को जो अपने आपको बीस साल तीस साल परोना कहता है इस दिन निचे के साथ में पार्टी के साथ आगे बढ़ना चाहिए क्योंकि यहाँ जब हम सियासत के अंदर आते हैं तो अगर आप भारती जनता पार्टी के साथ जुड़े है तो हमारे मूलबूत सिद्धातों में सर प्रतंदेश है उसके बाद पार्टी अपना तो लास्ट में आता है तो फिर आप इस तरह की बात मुझे नहीं लगता किसी हो करनी चाहिए राजियो जी आप सुन पारे हैं राजियो जी आप तक आवाज पहुंच रही है आवाज थोड़ी काम ने आपकी जी राजियो जी बताईएगा लास्ट पर सहमती तो ब धन्यवाज शीतन जी मेरा मानना है और पार्टी का मानना है जब आप फ्रेंडली या आप आपस में एलाइंस में जाते हैं तो आवे से आपको कुछ छोड़ना पड़ता है कुछ पाने के लिए कुछ खोना पड़ता है तो इस वास्ते अगर आपने ये मन बनाया है कि इस सेराव ना हो और सेकुलर वोट एक तरफ हो तो मुझे लगता है को को बुरा नहीं है और पार्टी हाइकमान ने सोचा को अच्छा ही सोच की किया होगा तो क्या लगता है आप जो नैशनल कॉंफरेंस के साथ जो गटबंदन बनाया है उस पर कई सारे सावाल खड़े हुए हैं भारती जनता पार्टी आप पे पूरी तरह से निशाना साध रही है देखें ये तो निशाना साधें हैं क्योंकि कल हमने देखा ये पहले तो पर्चे लीक होते थे और कल हमने देखा कि इनकी लिस्ट भी लीक हो गई तो ये पहली वारी एक बड़ा मतलब अच्छी चीज़ सुनने में आई कि इनकी लिस्ट पहले लिए होगी और उसके बाद अनुशासन की जिसकी दुहाई बाजबा देती थी वो भी सबने मीडिया में और चैनलों में देखा लेकिन मैं आपको फिर भी बताऊं जो सेक्लर वोट है जो लाइक मैंडिड वोट है उनको इकठा करने का परियास है और हम उसमें काफी हद तक काम्याब होंगे क्योंकि डिवाइड और वूल वाला काम इंका नहीं चलेगा और लोग आप समझ चुके हैं कि जो इन्होंने हमें आप बात कर रहे हैं नेशनल कॉंफेस्टों का समर्थन कांग्रस कर रही है नहीं देखिए हमारा में मैनिफेस्टों आ जाएगा ऐसा नहीं है आप सैक्लरिजम की बात कर रहे ना देखिए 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 उसमें 1370 हटाने की पहली जो उन्होंने मुद्दा रखा है मैनिफेस्टों में 13370 को वापिस लाए जाएगा 35 को वापिस लाए जाएगा पाकिस्तान से बाचीत की जाएगी PSA हटाया जाएगा और जो लोग जेलू में हैं उनको बाहर निकाला जाएगा यानि उसी तरह का माहूल आपकर से देखना चाहते हैं जमो कश्मीर के अंदर सुनिए शेतल जी क्या होता है प्री एलाइंस भी होता है पोस एलाइंस भी होता है और हमारा अपना मैनिफेस्टों होगा हमारी अपनी शर्ते होंगी मैं आपको फिर यह कह लूँ कि कांग्रेस इस बात पे कमिटिड है कि सरकार बनने बाद पहले स्टेट हूड दर्जा देंगे और इसमें लोगों की यहां के लोगों की नोकरी और जमीने सुरक्षी पर इने रखी जाएंगी यह मैं आपको इसमें से कहाएं सुब्रीम कोर्ट ने इसमें अपना वरडिट दे दिया तो अब इसमें बात करने की कोई गुझाईश हमारी नहीं रहती जब सुब्रीम कोर्ट का वरडिट रा चुका है लेकि उसके बावजूद भी जो तीन सो सतर जब इन्हों ने तोड़ा इन्होंने हमारी नोकरियां साली कैंसल कर दी जिदनी लोगों रहे हुए थे और जिनकी नोकरियां मतल़ लगनी थी या जो भी होना था वो नोकरियों का और जमीनों का जो नुक्सान हुआ और उसके भाद तरहंगे आen आउटसाइडला के यहां काम लिया मतलब मैं फिर बोलू कि यहां शराव माफिय एक्टिव हो गया यहां खनल माफिय एक्टिव हो गया उसके बाद यहां ड्रज का काम बढ़ गया क्राइम इतना है अगर आप किसी नार्मन एसेट्चों को पूछोगे तो वो कानों को हाथ लगाएगा कि क्राइम उसको समझे नहीं आ रहा इतना क्राइम जमुन में हो चुका है लेकिन परियटकों की संख्या भी तो बड़ी है राजीव जी वह आप मानेंगे नहीं मानेंगे तो पहले आप उससे हमारे प्रेटक आ रहे हैं उससे हमारा काम नहीं चलता आप ही के चैनल में कमी आई है काम हे नहीं है अतंगवाद में कमी आई है एक बंब वहां मिलता है तो आप कैसे क्या से जो आंतकवाद कंट्रोल जो जम्मू पीश्पुल रहा उसमें आंतकवाद दर्वासे में खड़ है ठीक है अभी जी विभाजन की राजनीती आप पर यह आरूप है यह सेकुलर यह चाहते हैं कि सेकुलर वोट इनके पक्ष में और यह इस कोशिश में यह खुद कहना है कि सेकुलर वोट जो है हमारी तरफ जा रहा है आप पर विभाजनकारी की राजनीती राश्पवादी की राजनीती या फिर तोड़फुड की राजनीती का आरोप लगा रहे हैं मैनिफेस्टो है इलेक्शन का मैनिफेस्टो जिसमें वो क्लियर कड़ कहते हैं कि पांच गर्स दोज़दार उन्निस के बाद जो जो निरने लिए उनको हमसा वापस करतेंगे तीन सो सब्सक्र काम समर्थन करते हैं यह सब कुछ करने की बात की गई अब आब यहां पर सोच जिसे इसी नेशन कांफरेंस और कांफरेंस ने पूरे तीस साल अपनी गंदगी साफ करवाई उनके बच्चे पीएश्डी करने के बाद भी गंदगी साफ कर रहे थे तो आज अगर आप देखेंगे तो राउल गांदीज उनकी रिजर्वेशन पे सेंट लगाना चाहते है तो ये कौन सी महबत की दुकान है जिसके नीचे ये कबरेस्थान बनाने के लिए उतारू हो चुके हैं क्योंकि डेड़ लाग से जदा लोग तो इनके इनी मनसूबों के चलते बली चड़ गए जिसमें शम्शानों में और कबरेस्थानों में हैं और अब ये चाहते हैं कि हम नेशनल कांफरेंस के साथ मिलके वही बातें करें वही आटोनामी वही हम दूसरा अपने तरंगे के गेस्ट आज डुआ कांग्रेस जो है वह दूसरा जंडा भी लाने की फिराग के अंदर है तो इसके अंदर आप सो सकते हैं कि धोरे मब्दंट की राजनीती आज से लानी फिर से ना आए फिर से वह जो आम आदनी के स्टैंडर आफ लाइफ इंप्रूव वह नहीं चाहते हैं कि डायला की बैग्डर अपॉइंटमेंट हो जिसमें इनी के चाचे बतीजाओं को और इनी के रिष्टेजारों को नो क्रिये मिले तो यह राहूल गांदी को पूरे देश को स्पष्ट करना पड़ेगा किस तरह की मान सकता से राहूल गांदी और कॉंग्रेस साज गरसित हो चुकी है ठीक है मैं राज्यू जी आप से जवाब चाऊंगा लेकिन उससे पहले में पहले भी आपको कहा कि बाती जन्ता पार्टी जो है उसकी एक ही नियद है कि जमो किश्मीर में अपनी सरकार बनाए कर दो जो ड्रामा को देखते हुए लगा कि बाती जन्ता पार्टी के सामने एक बहुत बड़ा कश्च सा आने बाला लेकर मुझे नहीं लग रहा कि ज्यादा बड़ी बात होगी क्योंकि पार्टी जंदा पार्टी इसमें जल्दी ही इसमें काभू पाली कि जो लिस्ट आई इसमें चेंजिस नहीं लाई गई गई और लग भी रहा कि बहुत बड़ी चेंजिस लाने वाले में नहीं आई यह ल जिन्दा रखती हैं. वो सिर्फ बतीस सीटं पे जाके समझोता कर लेती है और फिफ्टी बन सीट, कावन सीट नेशनल कांफरस के. वो पांट सीटं पे फ्रेंडिकि मैच कर रहे हैं जिए. मुझे ये बताईए. एक नेशनल कांफरस की नियत ये है कि किसी ना किसी तीरिके से उन candidates को हराएंज है ''colonational conference को छोड़ कर भार्टी जन्ता party में चले गए तो क्या Congress जो है, उनका saads दे रही तो विरोड करें ये भार्ती जन्ता party को फ warto दे रही है veramente नोगралटा की बात करें。 नोगरोटा में नोगरोटा में और नेशनल कांफरेस आकर को तुन्हें समझता किया सीट पे बिल्कुर। गटबंदन के बाद यूस डूप्लीकेट टेक्टर फुरूग अपदुला से मिलने क्यों गया उसके पीछे क्या राजा क्या उनसे बात हुई यह बात यू है पॉब्लिक डूमेन में आनी चाहिए एक अमेरिकन डूमेन में जाके उसके पाक करता है कच्छबंदन के फोरण बाद वो क्या होती है क्या नहीं इसके पीछे क्या है देश यह जानना चाहता है यह सबसे बड़ा स्वार काकर इसके साबने है ठीक है राजू जी इस सवाल का जवाब कैसे देंगे राजू जी और साधी साथ आदर्श जी ने कहा है कि आपने जमो कश्मीर के अंदर घुटने टेक दिये नैशल कॉन्फरेंस के सामने पीडीपी के लिए भी आपने दरवाजे खोल दिये हैं तो क्या आपका मकसद सिर् कि इना राजू जी सवाल जो पूछा गया है तरशी की तरफ से हाँ मैं यह कह रहा हूं कांग्रस ने कोई पूटने नहीं टेके आपको लग रहा है लेकिन हमें मैंने फिर कहा सेक्टलर तास्तों को मश्बूत करना है सर हमें लग नी रहा है दिख रहा है जम्मो कश्मीर को जिनों के तो यहां के लोगों को सुप मिलेगा और इन लोगों की कहीं ना कहीं जखम मरहम लगे पहले आप गटबंदन को तो बनाईए उसके बाद आप सरकार बनाईए पहले आप मैनिफेस्टों को मिलाईए आप सेक्लरिजम की बात कर रहे हैं उदर से 370 की बात आती है शीतर जी आपने पिछले एलेक्शन में देखा मोधी जी ने किस्टवार में रैलिगी बाब बेटी की सरकार और बाब बेटे की सरकार पर नोंने पूरी तरह से फोकस किया और जम्मू के जो सीटे 25 बीजेपी की आई और पीडीपी की अलगाई लास्ट में दोनों की सरकार मिलके बन गई तो कहने का मतलब है नैशनल इंटरस में या सरकार बनाने में कहीं चीजों से समझोता किया जाता है और करना भी पड़ता है आने वाले समय में हमें देखना पड़ेगा कि जैसे ही ये फार्मेशन होगी कौन से मुद्धे होंगे और कौन से हमें साइड में होंगे ये एक बाद में उसमें अलिकी चर्चा होगी और कामर मिनिमम प्रोग्राम जो बनेगा उसमें इसको रखा जाएगा ठीक है अभी जी जी जब पीम मोधी 2014 में आये थे प्रधान मंत्री मोधी बनने के बाद और उसके बाद उन्होंने किष्टवाड में एक रैली की थी उसमें उन्होंने कहा था कितनी बड़ी-बड़ी पाइपस बनेंगी जहां से अब्दुल्ला परिवार अब्दुला खांदान निकलेगा या फिर जो मुपती खांदान है वो वहां से निकलेगा लेकिन उसके बाद आपने गटबंदन किया वो गटबंदन भी तो बना था जमो कश्मीर के अंदर देखिए परिवारवाद की जो राजनीती वो आपके सामने अगर आप देखो जिस तरह से हलात बदलें पिछले पांचे सालों में आप जो नॉर्मल MLA भी हो पांच हजार के वोट और अगर मंतरी बनना हो तो जिस जमाने में MLA पांच हजार के वोटों से बन जाया करता था दासाजार से मंतरी और मुख्य मंतरी पंदरासार से वोटों से बन जाया वो चीज़े बदल गई आपके सामने आई लोकों वोट लेना पड़े हो जब लाकों वोट लेने की नोबत आई तो दो दो जो एक्स चीफ मनिस्टर है वो हार गए तो यही था इसको कहते हैं कि कम स नैशनल कांफरेंस की बस पकड़ ली है अब नैशनल कांफरेंस के हिस्ते से सीटें निकाल कर वो यहां पर चुनाव लगना चाहते हैं चो चाहते हैं कि हमारे भी दो चार पांच यहां पर और यहां अंपर जारी हैं आ हैं वारे जारेंस की के बात करीएंगे अब टानलों की बात करेंगेगा अंब बताएंगे लडाक जब से लडाक है तब से पहली बार वो बारा मीने देश के साथ जोड़ा जोड़ कर रहेगा आपके पास क्या है वही 370 की लखीर के लिए नहीं चीज तो कुछ नहीं इनके पास तो क्या उस एजन्डे के साथ उस अधार पर यहाँ पर लोग भारती चिनता पार्टी को अपनाएंगी या फिर नेशनल कॉंफेंस या फिर कॉंग्रेस का जो कड़ बंदन है वो यहाँ पर जो है वो बीजेपी पर भारी पड़ेगा यह देखना बहुत ज़्यादा दिल्च आज के लिए फिला लिखता ही दीजे अजाज़त रफसकार